Hello friends, welcome to golden career classes. RRB PO and clerk 2020 के लिए ओनली अ few statement आज हम डिस्कस करेंगे। Syllogism का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिकली ये वीडियो हम पेड क्लास जो हमारी चल रही है उसके लिए बना रहे हैं, फिर भी मुझे लगा थोड़ा सा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो हमारे free व्यूवर्स हैं, free ऑडियंस है, उनको भी हम ये वीडियो शेयर करें। तो अगर ये वीडियो देखने के बाद अगर हमारी आप पेड coaching ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार चेक करिएगा। नाइन्टी नाइन रुपीज़ की coaching है, उसमें आपको सारी वीडियोस, सारी ई books और pdfs मिल रही हैं। अगर मैं आपको एक बार फटाफट एक सेकंड में दिखा दूंगा। देखिए यहाँ पर वीडियोज़ हैं बहुत सारी quant रीजनिंग और कंप्यूटर की, और साथ में ई books पर जाएंगे तो ढेर सारी ई books हैं जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। प्रैक्टिस के लिए बहुत ज़रूरी है, हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में ऑलमोस्ट books हैं, प्लस यहाँ पर आपकी करंट अफेयर्स के नोट्स दिए जाते हैं। तो ज्वाइन करना है तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक करिएगा। दूसरी बात, अब आप लोग को मॉक टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है। तो मॉक टेस्ट देने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही Olive Board का लिंक दिया हुआ है, आप उनका मॉक टेस्ट उस लिंक पे जाके परचेज कर सकते हैं। नहीं परचेज करना है उस लिंक पे जाइएगा, अपनी ईमेल आईडी पासवर्ड डालिएगा, क्रिएट करिएगा एक नया, और उसके बाद वहाँ पर आप देखिएगा जो उनका जो मॉक टेस्ट है लाइव, उसको दे के देखिएगा, उसको आप पता चलेगा कि कैसे क्वेश्चंस हैं, कैसा उनका प्लेटफॉर्म है, कैसे उनका पूरा यूज़र इंटरफेस है। बिल्कुल आई बी पी एस जैसा इंटरफेस है, तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है वो भी। चलिए बाकी बातें तो आ, आपको मैंने बता दी, लेकिन अब हम बात करते हैं अपने सिलॉक्स की क्वेश्चन की। देखिए ओनली अ few statements आजकल आने लगे हैं, पैटर्न में थोड़ा थोड़ा चेंज आता है सिलॉक्स के क्वेश्चन में, और यहाँ पर आप थोड़ी गलती कर जाते हैं, तो गलती नहीं करनी है। चीज़ें क्या है मैं आपको बताता हूँ। जैसे स्टेटमेंट लिखा हुआ है suppose only A R B, ठीक है, तो ओनली ए आर बी को आप कैसे ट्रीट करेंगे? देखिए ओनली ए आर बी को ट्रीट करना है ऑल बी आर ए, ठीक है। ओनली ए आर बी बोला गया है ना, मतलब यहाँ पर बोला गया है कि सिर्फ जो ए हैं वो बी हो सकते हैं, तो ऑल बी आर ए तो होंगे लेकिन ऑल ए आर बी नहीं हो सकते हैं, ये बात यहाँ पर ध्यान रखना है। तो इसको हम कैसे बनाएंगे वेन डायग्राम इसका? देखिए सिलॉक्स की पेड क्लास की जो कल की वीडियो आई थी उसमें आपको हमने बेसिक क्वेश्चंस बताए थे। अभी यहाँ पर हम इसको ऐसे बनाएंगे, ठीक है, ये बी हो गया, ये आपका ए हो गया। तो यहाँ पर देखिए ऑल बी आर तो ए हैं, लेकिन ऑल ए जो है वो बी नहीं हो सकते हैं। तो देखिए only A R B, only A R B हो रहे हैं, बाकी पार्ट जो है ये हमारा बी नहीं हो सकता है। तो इसको आप इस तरह से लिखेंगे ओनली ए आर बी को। अगर वहाँ पर यहीं पर हम एक और लें, जैसे आपका लिखा हुआ है only a few are B, only a few A R B, ठीक है, यहाँ पर ये बोला गया है only a few A R B. A few का मतलब क्या होता है? कुछ, है ना। अगर आप इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे तो आपके लिए इजी होगा। तो बोला गया है कि भाई कुछ ए जो हैं वो बी हैं, लेकिन देखिए यहाँ पर अब आप कहेंगे सर कुछ ए बी हैं, तो इसका मतलब क्या हो सकता है? इसका मतलब हो सकता है सम ए आर बी, ठीक है, ये मतलब भी तो हो सकता है, बिल्कुल सही, ये मतलब होगा, लेकिन इसके साथ इसका एक मतलब और होगा। फिर पॉसिबिलिटी वाले क्वेश्चंस में आप गड़बड़ कर देंगे और आपको लगेगा आप सही करके आए हैं, लेकिन आपको मिलेंगे जीरो नंबर।
यहाँ पर only a few A are B में बोला गया है only a few A are B, मतलब केवल कुछ ए ही बी हैं, सारे ए बी नहीं हैं। तो इसके साथ में एक स्टेटमेंट और जोड़ लीजिए, some A are not B, ठीक है, इन दोनों को जुड़ जाएगा ना तभी तो कॉन्सेप्ट बनेगा आपका only a few A are B का। तो only a few A are B का मतलब होता है कि कुछ ए बी हैं और कुछ ए डेफिनेटली बी नहीं है, तो इन दोनों का यहाँ पर आपका कॉन्सेप्ट बन जाएगा। तो यहाँ पर देखिए जैसे आपका है सम ए आर बी, ये है plus some A are not B. तो सपोज आपका, अगर आपने ये चीज़ कंसीडर नहीं की और आपका ऑप्शन में कंक्लूजन में कुछ ऐसा दिया हुआ है all A are being B is a possibility, तो आप क्या करोगे, आप ट्रू कराओगे कि हाँ पॉजिटिव स्टेटमेंट आ रहा है, हम ट्रू कर देते हैं। लेकिन नहीं, यहाँ पर एक स्टेटमेंट और जुड़ेगा, some A are definitely B नहीं है, तो ये इसकी पॉसिबिलिटी कभी नहीं होगी। Some A are being B is a possibility कभी नहीं होगी। सिर्फ सम ए आर बी अगर दिया हुआ है तब ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि सारे के सारे ए भी बी हों, लेकिन अगर only a few A are B दिया हुआ है तो ये पॉसिबिलिटी कभी नहीं होगी। इस बात का जो है आप ध्यान रखिएगा। इसके अलावा कुछ और कंफ्यूजिंग टर्म्स कैसे आते हैं जिसमें आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, जैसे आपको दिया हुआ है hundred percent A R B, तो इसको कैसे ट्रीट करना है, इसको ट्रीट करना है ऑल ए आर बी के जैसे, ठीक है। एक चीज़ आपको दिया हुआ है zero percent A R B, ठीक है। अब zero percent A R B दिया हुआ है तो इसमें आप क्या लिखेंगे, इसका मतलब होगा नो ए आर बी, मतलब कोई भी ए बी नहीं है भाई। जीरो परसेंट का मतलब क्या हुआ, मतलब कुछ नहीं है, कोई भी ए बी नहीं है। और अब दिया हो सकता है पाँच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, कुछ भी दिया हो सकता है, मतलब कोई भी नंबर हो सकता है वन टू नाइन्टी नाइन के बीच में, ninety nine point nine nine percent के बीच में, ठीक है, कि ए आर बी सपोज दिया हुआ है five percent A R B या thirty percent A R B, तो इसका मतलब सिंपल सिंपल क्या हो जाएगा, इसका मतलब सिंपल सिंपल होगा सम ए आर बी। तो इसको आप इस तरह से ट्रीट करेंगे। तो एग्जाम में बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर आपको इसको ऐसे ही ट्रीट करना है। अभी जो पेड क्लास की और वीडियोस आएंगी ना सिलॉक्स की, उसमें हम ढेर सारे क्वेश्चन को सॉल्व करवा लेंगे, आपको सारे के सारे डाउट्स खत्म हो जाएंगे, बात ही खत्म हो गई, आपको कोई भी दिक्कत वहाँ पर नहीं आने वाली है। तो चलिए अब फिलहाल हमने आपको ये अ फ्यू के कॉन्सेप्ट बताए, प्लस आपको जो परसेंटेज वाले आते हैं उसके कॉन्सेप्ट बताए। यहाँ पर हम एक चीज़ और कर लेते हैं, क्या कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं, दो क्वेश्चन देख ही लेते हैं कम से कम, ताकि आपको आइडिया तो हो कि इसका यूज़ कैसे करना है जो हमने अभी अभी आपको बताया है। चलिए क्वेश्चन लिखते हैं। एक क्वेश्चन सपोज दिया हुआ है, स्टेटमेंट की हम बात करते हैं पहले। स्टेटमेंट में लिखा हुआ है ओनली ए आर बी, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट लिखा हुआ है सम ए आर सी। अगर हम बात करें कंक्लूजन की तो कंक्लूजन में लिखा हुआ है all C can be A, all C can be A, और एक दिया हुआ है all A can be C, all A can be C, ठीक है। ये यहाँ पर आपका क्वेश्चन दिया हुआ है। अब इसका आप पहले वेन डायग्राम बनाइए। देखिए मैंने पहले भी कहा सिलॉक्स के क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ वेन डायग्राम से करिए, फालतू के चक्कर में मत पड़िए। बस स्टेटमेंट का एग्जैक्ट मतलब निकालने की कोशिश करिए। ओनली है, अ फ्यू है, आपसे क्वेश्चन कभी गलत नहीं होंगे। ओनली ए आर बी लिखा हुआ है तो इसको हम क्या करेंगे, देखिए सिर्फ ए जो है वो बी हैं, सारे बी ए नहीं हैं, ठीक है। आप इसको ध्यान से देखिएगा, ओनली ए आर बी, ठीक है, ये आपका ए हो गया, ये आपका क्या हो गया, ओनली ए आर बी। हमने क्या बोला था, ओनली ए आर बी को हम कैसे ट्रीट करेंगे, all B are A, all B are A, ठीक है, ऐसे बोला ट्रीट करने को। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हमारा हो जाएगा ये बी, ए बी के अंदर आ गया। देखो क्या होगा, सारे बी तो ए हो गए, ठीक है, लेकिन सारे ए बी नहीं हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ओनली ए आर बी, सिर्फ ए जो है वो बी हैं। अभी यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर दिया हुआ है सम ए आर सी, तो सम ए आर सी इसको हम ऐसे बना लेते हैं, सम ए आर सी, ये आपका बन गया वेन डायग्राम। अब देखिए all C can be A, सारे सी क्या ए हो सकते हैं, तो यहाँ पर आप क्या बोलो, यहाँ पर आपको देखो all C can be A, अगर हम इस पूरे सी को इसके अंदर ले जाएँ, लेकिन हमें बी टच नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पर दिया हुआ है सिर्फ ए बी हो सकते हैं और कोई बी नहीं हो सकता है। अभी सपोज आपसे, अ, बोला गया, कोई भी आपसे बोला कि आपको सिर्फ और सिर्फ ट्यूसडे को पढ़ाई करनी है, उसके अलावा किसी दिन पढ़ाई नहीं करनी है, तो आप सिर्फ ट्यूसडे को ही पढ़ाई करोगे ना, बाकी किसी दिन पढ़ाई नहीं करोगे, तो, अ, आप ओनली ट्यूसडे को स्टडी कर सकते हो। यहीं पर सेम है, सिर्फ ए बी हो सकते हैं, बाकी सी नहीं हो सकते हैं। तो अगर हम सी को यहाँ पर कहीं बैठा दें, पूरे सी को, सपोज हमने ऐसे यहाँ पे पूरा सी रख दिया, तो देखो क्या कोई भी कंडीशन वायलेट हो रही है, only A R B, only A R B है, बी और सी के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है, and some A R C, some A R C भी यहाँ पर हो रहे हैं, मतलब हमारी कोई भी स्टेटमेंट जो है वो वायलेट नहीं कर रही है, कोई भी स्टेटमेंट में आ, कोई भी दिक्कत हमें नहीं लग रही है। तो ये हमारा क्या होगा, ये हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए हम क्या करते हैं, ये अब आप हटाइए, देन आपकी बात आ जाती है कि all A can be C, क्या सारे ए सी हो सकते हैं। अब देखो सारे ए अगर सी होंगे, हम पॉसिबिलिटी मान भी लें तो क्या है, बी भी तो है, कुछ बी भी हैं, ओनली ए आर बी, ठीक है, ऑल बी आर ए, मतलब सारे बी तो ए हो चुके हैं, यानी अगर सारे ए को हम सी के अंदर ले जाएँगे तो हमारे बी भी जो है वो सी के अंदर आएँगे। और यहाँ पहला ही स्टेटमेंट लिखा हुआ है ओनली ए आर बी हैं, सी जो है वो बी नहीं हो सकते हैं, इसका मतलब ये हमारा जो कंक्लूजन हुआ ये गलत हो गया, ठीक है। अभी देखो इसको हम बना कर देखें, देखो सी हमारा बड़ा सा हो गया, ये हो गया सी, ठीक है, अब all A can be C, सारे ए को इसके अंदर रखना है, चलो सारे ए को हमने इसके अंदर रख दिया, और ओनली ए आर बी यानी इसका मतलब होता है ऑल बी आर ए, हम इसको बी को यहाँ रखेंगे, तो ये कुछ ऐसा डायग्राम बनेगा। अब हम अपने स्टेटमेंट चेक करें, ओनली ए आर बी, लेकिन यहाँ पर देखो कुछ बी हैं वो सी भी तो हो रहे हैं, बस यहीं पे आपका जो कंक्लूजन है वो रॉन्ग हो गया। तो इस तरह से अगर आप वेन डायग्राम बना लेंगे तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। मेन बात है वेन डायग्राम सही से बनना चाहिए और आपको स्टेटमेंट का मतलब समझ में आ जाना चाहिए। ये समझ में आ गया है तो फिर कोई दिक्कत आपको एग्जाम में नहीं होगी। चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं ताकि आपके थोड़े कॉन्सेप्ट्स और क्लियर हो सकें। ओनली अ फ्यू वाला देखते हैं हम। सपोज दिया हुआ है, क्या आपका स्टेटमेंट दिया हुआ है, only a few A are B, ठीक है, और दिया हुआ है सम ए आर सी। ये आपका पहला स्टेटमेंट है, ये आपका दूसरा स्टेटमेंट है, ठीक है। यहाँ पर आपको कंक्लूजन दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, all C can be A, ठीक है, और आपका एक दिया हुआ है all A can be B. अब यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ पहले आपको अपना डायग्राम बनाना है। Only a few A are B, यहाँ पे मैंने इसका क्या मतलब बताया था, इसका मतलब बताया था कि some A are B and some A are not B, ये दोनों का कॉम्बिनेशन होगा, मतलब कुछ ए ऐसे जरूर हैं जो बी नहीं है। तो चलो हम यहाँ पे बनाते हैं, ये हमारा ए हो गया, ये हमारा बी हो गया, ठीक है, सम ए आर बी हो गया। लेकिन अब some A are not B, कुछ ए ऐसे हैं जो बी बिल्कुल नहीं है, तो एक हम ये पार्ट बना लेते हैं कुछ ऐसे करके, फील्ड पार्ट, आप कैसे भी बना लेना डिजाइन, ठीक है। ये पार्ट बिल्कुल भी बी नहीं है, स्ट्रिक्टली बी नहीं है। इस तरह से हमारा ये डायग्राम बनेगा पहले स्टेटमेंट के लिए कि only a few A are B, सिर्फ कुछ ए बी हैं एंड कुछ बिल्कुल नहीं है। सम ए आर सी, तो सम ए आर सी तो सिंपल सा स्टेटमेंट है, ये तो आपको बनाना आता होगा, यहाँ पे हमने सी बना लिया। तो इस तरह से ये हमारा बन गया वेन डायग्राम। अब हम बात करते हैं यहाँ पर कंक्लूजन की। देखो all C can be A, again all C can be A अगर हम करेंगे तो देखो जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था ना, इस सी को तो पूरा हम यहाँ पे रख सकते हैं, सपोज पूरा सी हमने यहाँ पे बना दिया, ठीक है। फिर देखो कोई भी स्टेटमेंट वायलेट नहीं हो रहा है, यहाँ पर ऑल सी ए भी हो गए और सम ए आर बी भी हो गए और कुछ ए बी नहीं है ये भी हो गया। कोई भी ओवरलैपिंग हमारी सी और बी में नहीं होनी चाहिए और वो नहीं हो रही है, तो पहला कंक्लूजन हमारा यहाँ पर सही हो गया। लेकिन all A can be B, अब इसमें बोला गया है all A can be B, तो भाई ऑल ए तो बी हो ही नहीं सकते हैं, हमने तो यहाँ पर स्पेशल देखो केस डिजाइन किया हुआ है, तो ऑल ए बी कैसे होंगे। जस्ट ए मिनट, ये देखो यहाँ पे हमने बोला था ना कि ये पार्ट जो है ये बिल्कुल भी बी नहीं है, तो all A can be B कैसे होगा जब ये पार्ट बिल्कुल है ही नहीं, तो यहाँ पर आपकी ये पॉसिबिलिटी गलत हो जाएगी, तो इसका हो जाएगा only conclusion one is true. यहाँ पर हमने दो क्वेश्चन देखे हैं। अगर आप पेड मेंबर हैं तो आप ई बुक डाउनलोड कर लीजिएगा, डाउनलोड कर ही ली होगी आपने, वहाँ पे Syllogism के क्वेश्चन जितने भी हैं उतने प्रैक्टिस करिए। अगली क्लास जो आपकी कल आएगी वो भी सिलॉक्स की ही होने वाली है, उसमें और भी हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे एंड बाकी लेवल के जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं वो हम क्लियर कर लेंगे। और coaching अगर आपको ज्वाइन करनी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, फटाफट ज्वाइन कर लीजिए।
एक महीने हैं, अच्छे से पढ़ाई कर लेंगे।